और वहां तर, जिस तरह के वीडियोस जो आ रहे हैं, हमारे कई लोग वहां पे गए थे, कई पार्लियामेंटेरियंस वहां पे गए, कई अलग अलग दल के नेता वहां पे गए, हमारी महिला congress की टीम वहां पे गए थे, नॉर्थ ईस्ट से हमारे बहुत सारे लोग वहां पे गए थे, वहां से वीडियोस बना के लाए हैं, तरह तरह के कहानियां सुन के वहां पे आए हैं। वो सारा पार्लियामेंट के सामने वो रखना चाहते हैं, पार्लियामेंट को बताना चाहते हैं वहां पे क्या चल रहा है, कैसा चल रहा है करके, लेकिन ये चर्चा के लिए तैयार नहीं। बस ये बार बार यही कहते हैं कि हम वो दो ढाई घंटे का चर्चा करवा देंगे, उसमें जो जिसको बोलना है वो बोल दें। ये लगातार जो ये सदन से जो भागने की जो इनकी प्रक्रिया है, मैं लगातार हम लोग जो मांग करते आए हैं, लेकिन ये 267 के अंदर पिछले छह सात साल से एक भी डिस्कशन होने नहीं दिया अभी तक। लास्ट डिस्कशन जो हुआ था वो 2016 में डीमोनिटाइजेशन पे इन्होंने 267 पे डिस्कशन करवाया था। इसके पहले ये जो बार बार ये कहते हैं कि इस पे हम डिस्कशन नहीं देंगे, एक रूलिंग दे देते हैं चेयरमैन आकर कि इस पे नहीं हो सकता, 167 पे करवाएंगे, ये बार बार 176 पे करवाएंगे, बार बार ये कहते हैं। उनको मैं याद दिलाना चाहता हूं, डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा के टाइम पे 90 से 92 के बीच में चार टाइम 267 के तहत डिस्कशन करवाया गया था। भैरव सिंह शेखावत जी जब चेयरमैन थे, उन्होंने एक साल में 2004 में तीन तीन टाइम 267 के 267 के तहत उन्होंने डिस्कशन करवाया था। हामिद अंसारी साहब 2013 और 2016 के बीच में चार बार 267 के तहत उन्होंने डिस्कशन करवाया था। आखिरकार कौन सी ऐसी बात इस सरकार में है कि ये डिस्कशन नहीं चाहती है, ये फुल फ्लेज डिस्कशन करवाना नहीं चाहती है। हम लोग बार बार यही कह रहे हैं कि मणिपुर का जो आज इशू है, बड़ा प्रेसिंग इशू है, उसके ऊपर चर्चा होना चाहिए और लोग जो अपनी बात रखना चाहते हैं, लोग वहां पे जाके सुन के आए हैं, वो लोग अपनी बात रखना चाहते हैं, वो बात पार्लियामेंट के सामने, देश के सामने रखा जाए। उसके बाद सरकार अपने तरफ से उस आ, आ, वहां पे जो चल रहा है उसको जल्द से जल्द वहां पे लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को रिस्टोर करे। और गवर्नर खुद वहां पे कह रहे हैं कि इस तरह की घटनाएं उनकी जिंदगी में वो कभी ना सुनी ना देखी। वो खुद कह रहे हैं कि इंडिपेंडेंट इंडिया में इस तरह की कोई घटना किसी भी देश के कोने में नहीं हुई। वो यूनियन गवर्नमेंट के आंख और कान होते हैं, वो रिपोर्ट लिख के दे दें, वो रिपोर्ट लिख के दे दें सरकार को, और सरकार वहां की गवर्नमेंट को बर्खास्त कर दे।